हलो स्टूडेंट्स इस वीडियो में HTML पेज़ को डेक्स्टॉप अप्लिकेशन में कनवार्ट करना शीखेंगे जावा एस्क्रिप्ट की एक लाइबरेरी आप यूज कर सकते हो काफी सिंपल लाइबरेरी है एप जेश जो फॉस्ट लिंक एपियर हो उस पे क्लिक करके आप इसे डाउनलोड कर लो ये डाउनलोड हो चुका है ये जी फॉर्मेट में आपको मिलेगा आप एक्स्ट्रैक्ट करके डेक्स्ट आप पे रखो ये जो डेटा फॉल्डर आप देख रहे हो इसे के अंदर कॉंटेंट फॉल्डर में आप अपने वैबसाइट के सारे कोड को रखो के आप यहाँ पे आइकन के फॉल्डर को रहने दोगे और बाकी पहले से जितने भी डिफॉल्ट फाइल्स हैं आप उनको सेलेक्ट करके इस तरह से डिलेट कर दोगे उसके बाद आप अपने वैबसाइट के सारे फाइल्स को यहाँ पे पेस्ट कर दोगे अब अगर इसकी टेस्टिंग करनी है डेक्स्टॉप के अप्लिकेशन रूप में तो यहाँ पे अप नाम का एक लॉंचर मि के रूप में आपके सिस्टम में ओपन हो जाएगा अब चरह इसके भाड़े में जानिए किस तरह का लैबरेडि आप कैसे बना सकते हो जिसे आप किसी वैबसाइट को डेक्स्टॉप आप में कनवर्ट कर सको इस तरह का लैबरेडि जावा स्क्रिप्ट के कोर सब्दों में बनता है उसके लिए आपको Node.js और Json API Development का नौलेज होना चाहिए अगर आप ये दो टोपिक अच्छी तरह से जानते हो और आप इस लायक हो कि आप APIs वाकेडा डेवलेप कर सकते हो तो आप इस तरह का App.js चैसा लैबरेरी क्रियेट कर सकते हो जो डेक्स्टॉप आप्लिके तो आप लिस्ट आप webinstitute.com वाबसाइट पर विजिट करके Software Engineering पर क्लिक करो वाइप इंस्टिटूट की वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद